एकादशी व्रत का जब हम लोग बात करते हैं तो आप लोगों ने निर्जला एकादशी का नाम तो जरूर सुना होगा। साल की सबसे बड़ी एकादशी के तौर पे निर्जला एकादशी को मनाया जाता है। आप सभी के मन में ये सवाल चल रहा होगा कि साल 2023 यानी कि इस वर्ष इस निर्जला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, 30 मई को व्रत मनाया जाए या 31 मई को। तो आज के इस वीडियो में आपके सारे सवाल के जवाब आपको मिल जाएंगे कि यह व्रत इस साल कब करना चाहिए, व्रत कब करें, पारण कब करें और इसका शुभ मुहूर्त क्या होगा। तो उससे पहले हम आप लोगों को बता दें कि वर्ष भर में 24 एकादशी आती है, इनमें निर्जला एकादशी का सबसे श्रेष्ठ माना जाता है। ज्येष्ठ मास की शुक्ल पक्ष में आने वाली एकादशी को निर्जला एकादशी के नाम से पूजा जाता है। मान्यता है कि इस एकादशी का व्रत रखने से साल में आने वाली समस्त एकादशी के व्रत का फल प्राप्त होता है। जो श्रद्धालु नर या नारी वर्ष भर की समस्त एकादशी का व्रत नहीं रख पाते हैं, उन्हें निर्जला एकादशी का व्रत उपवास जरूर रखना चाहिए, क्योंकि इस व्रत को रखने से अन्य सभी एकादशी के बराबर का पुण्य प्राप्त होता है। इस दिन निर्जल रहकर भगवान विष्णु की आराधना की जाती है और इस व्रत से दीर्घायु और मोक्ष की प्राप्ति होती है। निर्जला एकादशी या किसी भी एकादशी के दिन आप लोगों को ये छोटा सा मंत्र जरूर जाप करना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का उच्चारण जरूर करना चाहिए। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं कि साल 2023 में निर्जला एकादशी कब मनाई जाएगी। इस साल 2023 में यह पर्व निर्जला एकादशी पूरे भारत में दिन बुधवार 31 मई को मनाई जाएगी, जो कि आप लोग आराम से इस साल मना सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि निर्जला एकादशी का शुभ मुहूर्त क्या होगा। देखिए, निर्जला एकादशी जो है उसकी प्रारंभ तिथि यानी कि जिस दिन यह तिथि स्टार्ट होने वाली है वो है 30 मई को दोपहर एक बजकर सात मिनट से लेके समाप्ति तिथि जो होगी वो है 31 मई को दोपहर एक बजकर पैंतालीस मिनट तक। पारण की समय की हम बात कर लेते हैं कि निर्जला एकादशी का पारण का समय क्या रहेगा, तो वो है 1 जून को पाँच बजकर चौबीस मिनट से लेके आठ बजकर दस मिनट तक। आशा करता हूँ कि ये दी गई जानकारी आप लोगों को उपयोगी लगी है, तो इस वीडियो को दूसरे के साथ भी शेयर करें। मिलते हैं और भी इस तरह की जानकारी के साथ, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। अगर आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।